Welcome दोस्तों, सभी का मेरा यूट्यूब चैनल kanoon ki awaaz में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज बात करते हैं किसी को पैसे उधार देने से पहले तीन काम क्या करना चाहिए। दोस्तों आप इस वीडियो से जान सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं सबसे पहले आपसे सभी से अनुरोध करता हूं कि आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट प्राप्त हो सके। दोस्तों चलो दोस्तों बात करते हैं कि पैसे उधार देने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, आप इस वीडियो से जान सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप अंत तक इस वीडियो को देखिए, जब तक आपके अंत तक इस वीडियो को नहीं देखोगे तो आपके समझ में नहीं आएगा दोस्तों। चलो दोस्तों बात करते हैं कि पैसे उधार देने से पहले कौन कौन सी शर्त पूरी कर लेनी चाहिए, कौन कौन से शर्त के अनुसार पैसे देने चाहिए, इस वीडियो में आप जाने दोस्तों। दोस्तों किसी भी व्यक्ति या पड़ोसी या जानकार या मित्र या कोई घर वाले या कोई जो भी रिश्तेदार, उसको अगर पैसे देते हो तो उसमें पैसे देने से पहले क्या-क्या चेक करना चाहिए दोस्तों। दोस्तों किसी भी व्यक्ति को पैसे देने से पहले उसका व्यवहार चेक करना चाहिए, उससे के आसपास जो पड़ोसी उनसे पूछ लेना चाहिए, जान लेना चाहिए कि ये व्यक्ति पैसे उधार लेने के बाद देने में कैसा है कैसा नहीं है, सारी चीज़ें आपको जान लेना चाहिए दोस्तों। इसी के साथ साथ दोस्तों उसके बारे में सारी जानकारी डिटेल लेने के बाद ही आप उस व्यक्ति को पैसे दें। और पैसे देने की क्या शर्त होती है, किस प्रकार से पैसे दिए जाए कि, और अगर आप उसके अनुसार पैसे नहीं दोगे तो आपका पैसे भी वापस कैसे लेना है, ये सारी चीज़ें की देखरेख करने के बाद ही पैसे उसे उधार दीजिए दोस्तों। दोस्तों किसी भी व्यक्ति को अगर पैसे उधार देते हो तो पहले उससे एक एग्रीमेंट, एक स्टाम्प लेना चाहिए, उस पर साइन करवा लेना चाहिए, एक प्रॉपर्टी नोट है उस पर साइन करवा लेना चाहिए। साथ साथ अगर पैसे दे रहे हो तो दो जानकार गवाहों का भी साइन करा लेना चाहिए, जिससे ऐसा लगे कि ये व्यक्ति भविष्य में अगर पैसे नहीं देता है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की सकती है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें पहले ही करवा लेनी चाहिए दोस्तों। जिस प्रकार किसी व्यक्ति को आपने पैसे उधार दे दिया और वो व्यक्ति आनाकानी करता है, पैसे नहीं देते हैं, नहीं देता है, तो आप उस स्टाम्प से कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं उसके खिलाफ, और आप उस स्टाम्प से आप कोर्ट में जा सकते हैं। कोर्ट में जाने का क्या तरीका है दोस्तों? कोर्ट में जिस प्रकार आपने 10 लाख रुपए या 1 लाख रुपए किसी को दिया है तो कोर्ट में किस हिसाब से वसूली कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों कोर्ट में जिस प्रकार 1 लाख रुपए आपने दिए तो कोर्ट में 7% अलग अलग राज्य में अलग अलग परसेंट के हिसाब से कोर्ट फीस जमा होती है दोस्तों। अगर कोर्ट फीस जमा कराने के बाद ही आप उसे वसूल कर सकते हो दोस्तों। लेकिन दोस्तों आप वसूली करने के बाद आपको कोर्ट फीस वापस रिफंड हो जाती है। इसलिए मैं ये इस वीडियो में इतना कहना चाहता हूँ कि किसी भी व्यक्ति को पैसे दे तो ये सारी जिम्मेदारी, सारे तीन काम कर लेना चाहिए, जिससे आपके पैसे कभी भी नहीं डूबेंगे, ये मेरी गारंटी है दोस्तों। लेकिन आप ऐसा नहीं करते हो तो आपके पैसे डूब जाएंगे दोस्तों। इसलिए अगर ये आपको वीडियो अच्छा आया या पसंद आया तो दोस्तों इसको लाइक ज़रूर करें और साथ साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे ये सारी जानकारी अपने दोस्तों को मिल सके और किसी भी व्यक्ति द्वारा कोई पैसे दे रहे तो उसके पैसे डूबने से बच सके दोस्तों। इसलिए आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए और कमेंट्स बॉक्स में जानकारी प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कमेंट्स करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।